करोना के बढ़ते मामलों को रोकने के लिए अब राजस्तान सरकार ने भी आखिरकार संपून लोगडाउन का सहारा ले लिया है 10 मईस से 24 मईस तक राजस्तान में यह लोगडाउन लगाया गया है अच्छी बात यह है कि आचानक पिछले साल की तरह यह लोगडाउन नहीं लगा सरकार ने 3-4 दिन का वक्त लोगों को दिया है ताकि वे जरूरत की सभी चीजें अपने घर के लिए खरीद सकें ताकि जब 14 दिन पर यह लोगडाउन लगेगा तो उन्हें परेशान बहुत जादा नहीं होना पड़ेगा सबसे अच्छी बात है कि नियम काईदों में कुछ हद तक सरकार ने छूट भी दिये लेकिन दुला दुलेंसईत केवल 11 लोग ही उसमें उपस्तित रह सकेंगे यहां तक कि हलवाई को भी इन 11 लोगों के कारिकर में शरीक होने की इजाज़त नहीं मिलेगी तो ऐसे में सरकार चाहती है कि लोग सुरक्षित रहें सोशल डिस्टेंसिंग का पालत करें ज़्यादा एक जगे पर इकटा ना हुएं क्योंकि आने वाले दिनों में कई सारे विवा के महरत हैं तो सरकार का अच्छी तरह से पता है कि ग्रामिन शेत्रों में यदि विवा समारों के आयजन को अनुमती दे दी जाती है तो सबसे ज़्यादा करोना का संक्रमन वहां फैल सकता है वैसे भी इस वक्त राजस्तान के गाउं में 34 फीस दी तक करोना संक्रमन के मामले आने लगे हैं जो कि सरकार के लिए भी चिंता की एक बड़ी बात है और जो लोगडाउन लगाया गया है दो हफ़ते का उस दौरान सरकार ने सभी लोगों से सतर्क सावधान रहने की अपिल किये सरकार के जो नियम काईदे हैं गाइडलाइन हैं उसमें सयोग करने की अपिल किये जिम मंदिर को तो पहले ही बंद किया जा चुका है अब सरकार लोगों से भी चाती है कि कम से कम दो हफ़ते तक वे अपने घरों में सुरक्षित रहें इस दोरान राजस्तान सरकार की सबसे बड़ी कोशिश होगी कि मजदूरों का पलाएन रुके वे फिर से पिछले साल की तरह इदर उदर पैदल परेशान होकर ना चलने लग जाया और यही कारणे की तीन दिन का तो वक्त दिया ही है साथ ही भवन निर्मान के कारिया इस तरह कि जितनी भी अगर नए भवन अगर कोई बन रहे हैं तो सरकार नहीं वहाँ पर लॉकड़ाउन के दोरान भी काम-काज शुरूर रखने की अनुमति दिया है यानि कि यह लोग मजदूर जो हैं यहां पर अपना काम-काज लॉकड़ाउन के दोरान भी कर सकते हैं हाँ इतना जरूर होगा कि फैक्ट्रियों और मजदूरों और इस तरह के भवन निर्माताओं को लिखित में अपने मजदूरों को एक लेटर देना पड़ेगा सरकार को अनुमती लेनी पड़ेगी कि हमारे यह लोग रोज काम करने आएंगे और रोज चले जाएंगे तो इस दिशा में काम करने के लिए भी सरकार ने अभी से प्रयास कर लिया है ताकि जो गरीब हैं जो रोजना कमा कर खाने वाले लोग हैं उन लोगों को दो वक्त का भोजन मिल सके राजस्तान पुलिस के जवान 2400 गंटे इसी तरह से अब सड़क पर तैनात हैं एक जिले से दूस कि इजाज़त नहीं होगी एक गाउं से दूसरे गाउं भी कोई नहीं जा पाएगा लोगडाउन के दौरान के कैमरामें दिनिश कुमावत के साथ स्रीवत्सन जैपुर न्यूश 24